और मुहमद इसलाम साहब क्योंकि RLD से मारे साथ मौझूद हैं यहां देखे स्थिति इस वक्त ये बनी हुई है मुहमद इसलाम साहब कि यहां पर UP में आपका गड़ बंधन आपसे सिर्फ उटवल इससे जूच रहा है इसी पर समाधान निकालने की कोशिश हो रहे है उधर खिलेश यादव लगातार अपने PDA का विस्तार कर रहे हैं यह जो PDA का ए है ना यह अल्ब संख्यक आधियाबादी आधिवासी इन सबसे बढ़कर अगड़ों पर आ गया है देखे पुझा जी आज की डिवेट का जो PDA मुदा है जो बेन मुदा है मैं काफी दिनों सो दे बुलाइम सिंग जी का समाजवाद छोड़ दिया असल मैं 5-7 साल पहले इन्होंने एक बड़ा शडियत रचा बहुजन समाज पार्टी के कैडर को तोड़ा आज मैं ऐसी बात बता रहा हूं कि इस पर पहस होने चाहिए बहुजन समाज पार्टी का कैडर तोड़ा आनके च बना चुके जैसे भी भी विदान्समा में दिया है अभी आप जो है बहुजन समाज मुदा बना लो आप लोगे थे समाजवाद की काम करते एं अखिलेजी बहुजन समाज की बाद ज्यादा करते है तो यह क्या हुआ एंडियक अब्जोर नहीं हुआ है स्टेशिटे जो ज जो कैडर है बहुजन समाज पार्टी का तोड़ करके और एक बिलकुल देटिव में प्रदेश फ्मुच में खरी सेकूए कुके यहीनज का हाश elbow करके और मुद्धा परटी को खतम करो। इससी कपि यह कब्रीच के कब्रीच data करके और का citation準備 को actually आप शिराम जी ने तयार किया था एक कैडर को इंडिये कड़ बंधन उनीस से हाफ से भी कम पर आ गया है लेकिन फिर भी आपको ये रेलाइज नहीं हो रहा है योगी आदितिनात के रहा है कि अती उत्साहा से ये प्रदर्शन ऐसा रहा नहीं देखें मैं तो मेरा नुमान है बहुजन समाज पार्टी को इनों ने खतम करके उसका वोट हाजिल करके 30 सीटे जीती है और यहीं इसलिए ये बहुजन समाज बहुजन समाज के बात अखिलेजी कर रहे हैं ये देखें अल्व संक्या को पिषड़ा हो दलीतों को देते कुछ नहीं है आज 80 सीटों में चार इनोंने जो है बेवकूब बना करके ये जीती है इसमें पूरी साजिस जो है यह यह था आरोप समझ में आ रहा था ना मौहमद इसलाम साब जब दोनों साथ थे अब तो थे ही दोनों अलग-अलग नहीं अलग-अलग जैं तभी तो इसको पूंची उससे ज्यादा चोड त आप फर सीट का विशलेशन कर दीजे, इनोंने एक एफेक्ट, नेरेटिव ठला करके, बहुज़न समाज पंजी का बहुत हादिनी है, सभीश प्रकाश जी